The coach of a cricket team buys 7 bats and 6 balls for Rs. 3800 तो 7 bats परचेस किये और 6 balls परचेस की और कितने पैसे लगे? Rs. 3800 रूपी अचा दूसरी तरफ Later she buys 3 bats फिर उसने 3 bats और परचेस किये और 5 balls परचेस की तो उसने कितने पैसे दिये? Rs. 1750 रूपी ठीक है? Find the cost of each bat and each ball तो एक bat की क्या cost है? और एक ball की क्या cost है? हमें ये find out करना है ठीक है? तो देखो simple सी बात है कि सबसे पहले मैं ये consider करता हूँ Let cost of one bat क्योंकि ये मुझे पता नहीं है तो इसको मैं Rs. X माल लेता हूँ और let cost of one ball ये मैं माल लेता हूँ से Rs. Y ऐसे हमने बहुत सारे questions की हैं तो अब तक आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ऐसा मैं क्यों करता हूँ? मुझे सबसे पहले क्या करना होता है? Variables defined करने होते हैं Variables defined करने के बाद मैं linear equations बनाता हूँ ठीक है? और linear equations को फिर हम solve करते हैं और इस बार हम solve करेंगे substitution method से ठीक है? अब हमें ये किवन है कि 7 बैट और 6 balls के इतने पैसे लगते हैं अब 1 बैट का अगर मैं X रूपीज दे रहा हूँ तो 7 बैट के मैं 7 X रूपीज दूँगा ठीक है? और 1 ball की अगर मैं Y रूपीज दे रहा हूँ तो 6 balls के लिए मैं 6 Y रूपीज दूँगा ठीक है? सिद्धी सी बात है अगर ये 10 रूपे का है तो 7 ball ने कितने की होगी? 70 रूपे की 7 इंटू 10 अगर ये 5 रूपे की है ball तो 6 ball ने कितने की होगी? 6 इंटू 5 ठीक है? तो इसलिए 7 X प्लस 6 Y हो गया और इसकी total cost ये है किसके बराबर? 3800 रूपीज के बराबर तो मैं RS नहीं लिख रहा सिर्फ 3800 लिख रहा हूँ calculations के लिए दूसरी तरफ 3 bet 3 bet मतलब 3 X रूपीज दिए 5 balls 5 balls मतलब 5 Y रूपीज दिए और total कितने दिए? 1750 रूपीज ठीक है? तो अब हमने इनको solve करके क्या करना है? एक bet और एक ball की cost निकालनी है यानि की X और Y की हमें value निकालनी है using substitution method अब इसको मैं बोल देता हूँ से equation 1 इसको बोल देता है equation 2 तो ज़्यादा तर हम क्या करते थे? अभी तक सारे questions में X की value निकालते थे और दूसरी equation में put कर देते थे इस बार मैं चलो Y की value निकालता हूँ ठीक है? मैं ये वाली equation ले ले लता हूँ ठीक है equation 2 तो 5 Y हो जाएगा 1715 minus 3X राइट? तो मैंने इस बार इस equation में से Y की value निकाली अब Y की ये जो value है ये जो Y की मेरी value है in terms of X इसको अब मैं इस equation में put कर लता हूँ अब second equation में से मैंने Y की value निकाली और first equation में अब मैं उसको put कर दूँँगा यानि कि substitute कर दूँगा यहां में लिखूँगा substitute value of Y in equation 1 तो ये कितना हाजाएगा 7X plus 6 into Y की value क्या है यहां मुझे Y की value ये डालनी है ठीक है तो ये हाजाएगा 1750 minus 3X divided by 5 is equal to 3800 तो इसको अब हम solve कर लेते हैं तो ये मेरा कितना आजाएगा 7X plus 6 by 5 into 7050 minus 3X is equal to 3800 तो 5 को अगर मैं LCM लोगा हूँ मैं थोड़ा सा quickly कर ला हूँ आप ये calculations खुद करके देखना तो ये मेरे पास यहां पे 5 LCM हो जाएगा और यहां पे आजाएगा 35X plus 10500 minus 18X is equal to ये 3800 है तो यहां से जब मैं इसको solve करूँगा तो ये 35 minus 18 is 17X plus 10500 is equal to 5 उदर जागे multiply हो जाएगा 3800 के साथ तो वो मेरा हो जाएगा 19,000 ठीक है और this implies X कितना हो गया मेरा 8500 divided by 17 which is equal to 500 तो X की value हमारे पास कितनी आगी 500 तो cost of 1 bet, एक bet की cost हमने निकाल ली 500 रूपीज अब इसी value को मैं इन में से किसी भी equation में put कर सकता हूँ लेकिन सबसे अच्छा ये होता है कि जहां आपने Y की value निकाल रखी है उसी में डाल दो, तो 1750 minus 3 into X की value हमने अभी अभी निकाल ली 500 divided by 5 और इसको जब आप solve करोगे तो आपके पास answer आजाएगा 50 ठीक है, ये simplicity calculation आप कर ले ना तो X 500 और Y 50 यानि की bet की cost 500 रूपे और ball की cost 50 रूपे इस दा answer so that's it from this tutorial, keep watching Mathemaphia